एगाइज मैं हूँ संजना टीवी एंड वेब सीरिस बुलेटिन में आपका स्वागत है स्टार प्लस के शो कुल्फी कुमार बाजा वाले में आने वाला है बड़ा ट्विस्ट शो के में लीड मोहित के केरेक्टर सिकंदर को शो में मार दिया जाएगा जी हाँ सुनने में आया है कि मोहित के केरेक्टर को शो में हार्ट अटाइक आएगा जिसके बाद सिकंदर को डेट डिकलियर कर दिया जाएगा इस शो ने ओन एर जाने के बाद से ही ओडियंस के दिलों में अपनी जगा बना ली थी और अब सिकंदर की देथ व्यूर्स के लिए हार्ट ब्रेकिंग होने वाली है सीरिल गुड़न तुमसे ना हो पाएगा में गुड़न अपने परिवार के साथ पहुच गई है अम्यूजमेंट पार्क जैसे कि हमने बताया था कि पार्क में टेररिस्ट अटाक होने वाला है पर उससे पहले हमें गुड़न और अक्षद के कुछ रोमांटिक मूवमेंट्स देखने को मिलेंगे अम्यूजमेंट पार्क में गुड़न अक्षद का चालेंज एक्सेप्ट करके सबसे बड़ी वली राइट पर बैट जाएगी राइट के स्टार्ट होते ही गुड़न दर की वज़़े से जूले से कूदने लगेगी और तब हिरोईक एंट्री लेंगे अक्षद और ओर्डियन्स को देखने को मिलेंगे रोमांटिक सीन्स इस हफते खत्रो के खिलाडी में शो की जान भारती सिंग एलिमिनेट होते होते रह गई जी हाँ शो का एलिमिनेशन स्टन्ट अली भारती और रिधिमा के बीच हुआ जिसमें भारती सबसे पीछे रह गई और रोहित छेटी ने उन्हें कहा कि वो एलिमिनेट हो चुकी है इसके बाद रोहित ने हर्ष को सापो के बीच में से भारती के लिए एक गिफ निकालने को कहा जिस पे हर्ष काफी डर गए और कुछ एंटर्टेनिंग मुवेंट्स देखने को मिले गिफ्ट यही था कि ये हफता नो एलिमिनेशन वीक था और भारती सेव थी ये रिष्टा क्या कहलाता है में नायरा और कीरती के प्रेगनेंसी ट्रैक के चलते ना ही शो ने सिर्फ टॉप 10 में एंट्री मारी है बलकि पांचवे पाइदान पे अपनी जगा भी बनाई है जी हाँ ये ट्रैक और्डियन्स को काफी पसंद आ रहा है शो में कार्तीक नायरा के बच्चे के मरने के बाद कीरती और नक्ष का बच्चा नायरा को दे दिया जाएगा गोइंका हाउस में इस न्यू एंट्री से सभी बहुत खुश है पर कार्तीक का गिल्ट उसे चैन्स से जीने नहीं देगा नायरा को भी लग रहा है कि बेबी उसके मदरली टच को नहीं पहचान पा रहा है कार्तीके इस रास पर से पर्दा उठने के बाद गोइंका हाउस में तुफान आना पक्का है कॉफे विद करन में इस हफते डेब्यू किया राजकुमार राओ और भूमी पेड़ने करने दोनों ही करन के शो में आके काफी खुश नजर आये और भूमी ने बताया कि उनकी फैमिली उन पर इससे जादा प्राउट कभी नहीं हुई भूमी ने ये भी बताया कि वो यश राज फिल्म्स के लिए कास्टिंग करती थी और तब ही उनकी पहली फिल्म दम लगा के हैशा मिली थी अपनी इस जॉब के चलते भूमी ने रनवीर, कृती, परिनीती, राजकुमार जैसे बड़े स्टास का ओडिशन भी लिया था अप्डेट्स और गॉसिप न्यूज के लिए माया हुई कट सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे अप्डेट्स चानने के लिए बेल आइकल जलूर प्रेस करें